बच्चों आज हम सिखेंगे आपकी जो नॉट्बुक है ना डबल लाइन नॉट्बुक उसमें हिंदी कैसे लिखना है है ना मैं आपको यहां लिखा हुआ एक पेज दिखा कर बताती हूँ आपको हिंदी के फ़ॉंट किस तरह से लिखना है वो दिखाओंगी आपको जो मैं वक दे रहे हूँ वो नॉट्बुक में इस तरह से लिखना है ठीक है तो आई ये दिखाती हूँ यह रहा देखिए यह मैंने पूरी वर्णमाला लिखी है उसमें इस पेज में मैंने स्वर लिखे हैं देखा आपने बिल्कुल इसी तरह आपको लिखना है कौनसी लाइन में कैसे लिखना है बिट्विन टू लाइन अपका लेटर होना चाहिए यह सारी चीजे ध्यान में रखका फिर से लिखना है ठीक है अब मैं व्यांजन वाला पेज दिखा रहे हूं यह देखिए यह व्यांजन लिखा हुआ है ठीक है आगया समझ में तो फटाफट इसी तरह आपको अपनी नॉ यह मान लो आज का आपका होम असाइन्मेंट है ठीक है गुड़ अब इसके बाद बच्चों हमने आमात्रा सीख ली पर थोड़ी सी और प्रैक्टिस करने की जरूरत है इसलिए मैं आमात्रा के वर्ड्स का अभ्यास करवाती हूं ठीक है आईए यह आमात्रा के जो व्यंजन है मैंने यहाँ आपको दिखाया है उसको एक बार फटाफट रीड कर लीजिए है ना यह काखा गागा से लेकर स्रातक ठीक हमने सीख लिया है पर एक बार प्रैक्टिस करने के लिए मैं यह फिस से आपको दे रही हूं ठीक है अब यह वाले वर्ड्स रीड कर लीजिए चलो मैं रीड करती हूं आप मेरे पीछे पीछे दोहर आईएगा राग दाग जाग साग नाग दाल काल डाल जाल थाल मार पार आर चार राम दाम बाम दाम नाम कान दान मान आन दान हो गया अब आम आतरा बिलकुल बराबर से समझ में आ गई गुड तो यह पेज भी आपको अपनी हिंदी से डवल्यू नॉट्बुक में लिखना है यह वर्ड्स ऐसे बीच में है ना इस तरह से पहले लाइन बनानी है है ना ऐसे स्ट्रेट पैंसिल और स्केल से ऐसे वन टू थ्री फो फाइव कॉलं बने ऐसे चार लाइन बनानी है ठीक है फोर लाइन बना ओगे तो आपको फाइव कॉलं मिल जाएगा उसमें आपको यह वर्ड्स सिफ एक बार नीटली ब्यूटिफुल हैं डैटिंग में लिखना हैं ओके डिद यू गेट इस गुड़ तो आज का आपका हुमवर्क आपको समझ में आ गया क्या दिया है मैंने यह यह वाला पेज दिस वन और क्या दिया है और मैंने दिया यह दो पेज एक यह वर्णम स्वार और यह व्यांजन बस यह तीन पेज आपको अपनी हिंदी सी डवल्यू नॉट्बुक में लिखना है हाँ भूलना मत यहाँ टो अप दो पेज लेफ्ट कोर्नर में लिखना है डेट 1607 2020 यह तीनों पेज में लिखना है ठीक है बच्चो जो होम उसाइनमेंट करोगे आप उसमें तीन पेज में ने दिये है तीनों पेज में आपको ये डेट लिखनी है वो तो हैबिट ही डालनी है आपको जब भी कुछ भी हम काम करें उस दिन की डेट आपको कमपसरी लिखनी है चाहिए मैं बताओं या कभी शायद मैं बताना भूल जाओं पर आप याद रखियेगा मुझे भी याद करवाईएगा कि मैम आपने डेट नहीं लिखी ठीक है तो आज के लिए बस इतना ही See you in next class Till then Bye Bye Thank You Have a beautiful day Take care